कि इंडिया वर्शे साथ ओपिका बहुत ही धम अखता हुआ है क्योंकि इंडिया एक नंबर मे बैठा ऑख पुया है पोइंट इबल पे Remember इंडिया के पास मजबूत पॉलर बाशमें लोटाः लैं इंडिया के तरब से अगर आप देखोगे सारे प्लेफॉर्म में मैच भाई ये तहल का मैच होने वाला है मतलब हर पबलिक का निगाह दो बज़े के बाद हटने वाला नहीं है सब लोग टीवी पे, ग्राउंड में या जहां पे भी मैं ही देखेगा मुबाइल में सब का निगाह हैं, इसी मैच पे होगा एक तरीके से ये सेमी फाइनल ही समझ लो मतलब क्योंकि दोनों टीम और रेड़ी क्वालिफाई कर चुका है और ये बहुत ही बड़ा धमा का मैच होगा और इस मैच में क्या होगा साइध आपको ज्यादा कोई बता नहीं पाएगा लेकिन इस वीडियो में आपको वो सारे सवालों का जबाब मिलने वाला है तो दिल थाम के बैठिए, वीडियो ध्यान से सुनिए मेरा हर दिन का पेडिक्शन सुपब जा रहा है कल तो चमतकारी हो गया 400 रन बनाया था न्यूजलेंड ने 400 रन फिर भी पाकिस्तान जीद लिया बारिस की सुक्रियादा करे पाकिस्तान वाले और फकर जमान का बैटिंग सांधार था आज के मैच में क्या होगा साइध उपका वर्सिस इंडिया यह बहुत ही खास रहने वाला है और हाँ टॉस के बाद मैं टॉस अपडेट, पीच रिपोर्ट, सब कुछ A to Z मेटरियल और अपना स्मॉल लिग टीम भी टेलिग्राम पे देता हूँ तो अगर आप हमारी टेलिग्राम से नहीं जुडे हो तो अभी जुड जाओ टेलिग्राम का लिंक integrate आपको first common box में मिलेगा First comment box में आपको टेलिग्राम का लिंक मिलेगा अभी क्लिक करके आप हमारी टेलिग्राम से जुड जाइए ओके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इंडिया वर्से साउथ विका का मैच खला जाएगा दो बजे 5 नमबर को सेटीसमा मैच है ICC ODI World Cup का बात करते हैं वेन्यू तो इडन गार्डन कोलकाता में मैच खला जाएगा पास मही है जादे दूर है नहीं मैच देखने जा सकते हैं लेकिन जाना नहीं है क्योंकि हमें वीडियो बनाना आपके लिए ठीक है फाइनल तेखने के लिए जाएंगे फाइनल ठीक है पीच रिपोर्ट की बात करते हैं बैटिंग फ्रेंडली पीच है रन बनता है यहाँ पे दबा के साथ रुप का अगर पहले बैटिंग करता है तो no doubt 300 से पलस रन बनेगा इंडिया भी अगर पहले बैटिंग करेगा 300 से पलस रन बनेगा विकेट की बात करते हैं तो यहाँ पे विकेट सबको मिलता है स्पिनर को भी मिलता है फास्टर को भी मिलता है अब यहां पर देखो 32 मैच हुआ है फर्स बेटिंग करने वाला 19 बाद जीता है स्कोरिंग पेटर्न देख लेते हैं तो 250 से लेकर 300 के बीच में यहां पर जादर रन बना है मतलब 250-300 के बीच में सबसे जादर रन बना है चार मैच का रिकॉर्ड उठाके देख लेते हैं इस ग्राउंड पे इडन गार्डन में जो चार मैच हुआ था अठाइस ओक्टूबर दोज़ाता इसको मैच हुआ था नेदर लेंड ने दो उननतीस बनाए था यहां पे फास्ट बोलर को ज्यादा विकेट मिला है अब यह चारो मैच का रिकॉर्ड देखो चारो मैच में फास्ट बोलर ने ज्यादा विकेट लिया है टोटल चार मैच में 43 विकेट फास्ट बोलर ने लिया है और 15 विकेट अली स्पिनर ने लिया है तो मतलब यहां पर फास्ट बोलर का दबदबा तो ज्यादा रहता है ठीक साउथ अपिका वर्सिस इंडिया का बेटल हो चुका है और यह हुआ था 11 अक्टूबर 2022 को जिसमें कि साउथ अपिका को 99 पर ओल आउट कर दिया था कास यही कल भी देखने को मिले मज़ा आ जाए इंडिया सुन्दर और सिराज तो खेल रहा है सुन्दर नी खेल रहा है कुल्दी व्यादव भी खेल रहा है सुमन गिल पचास रण का पारी खेला था इधा से हैंडी कलासन थिक्टा के लगा था बस प्लेंग लेवेंट में कोई बदलाव नहीं हैँ बट एक चेंज़स इंडिया के तरफ यह हुआ के हर्दिक पंदिया इंजट हो गया स्कवार्डव latest रभीन沒錯 नि psychologist देखने को मिले आपको इतर से वाई टेमा पूमह डिकॉक्ष, औरवन डशन मर्करम अब इसको पढ़के क्या बताओं यह पे प्रॉबलम क्या है इंडिया के साथ इंडिया के साथ यह प्रोबलम है कि जो लेप्टा मीडियम फास्ट बॉलर है उसके अगेंस में इंडिया टिक नहीं पाता क्योंकि इंड विटेरल लिया था, उसी तरह इधर से एक ही play रे है जो अधाम मारको जेनेसन्स और जो की खतरनाक फॉम में है बहुत खतरनाक फॉम में है भाई यह player इंडिया के साथ मतलब कुछ बूरा ना करें, बस यही दुगा करते हैं, लेकिन मार्को जनेसंस को विकेट मिलेगा no doubt safe captain मनाना चाहते हो मार्को जनेसंस को बनाओ विकेट लेगा दो विकेट तो confirm इसके खाते में आएगा साथ में रंज से भी point देखे जाएगा भाई हम तो यह चाहते हैं मार्को जनेसंस इंजर्ड हो जाएं और इंडिया इंडिया के लिए खत्राई थोड़ा सा बाहर हो जाएं अब बात करते हैं यहां पर सुब्मन गिल के बात करते हैं 26 कावरेज है और 21 कावरेज है खराब रिकॉर्ड है उतना खास रिकॉर्ड नहीं है तो मुझे जहां तक लग रहा है कि सुब्मन गिल का बल्ला तो आज आपको देखने को मिलेगा लेकिन फ्लॉप होने का चांस अगर इंडिया पहले बैटि में बढ़िया रिकॉर्ड है ठीक है और लास्ट में चलेगा नहीं चलेगा बता दूं सुब्मन चलेगा रिकॉर्ड अच्छा है उन्चास का रिकॉर्ड है लेकिन इस वेन्यू पे 28 का अब यहाँ पर बात करते हैं केल राहूल का स्वेन्यू पे उतना खास रिकॉर्ड नहीं है 25 गवरेज है और सब्सक्राइब के बात करते हैं 49 का और तो मुझा लगा केल राहूल से स्यर शुर्क मैं यादव दोनों को मैं अपने टी में नहीं रख रहा हूं जडेजा चार मैंच में नौ भीकर लिया इस वेन्यू पे काफी experience है बैटिंग से भी performance करके देगा तो इसलिए important रहेगा आज के match में कुल्दी व्यादव का record अच्छा है साथूपका अगरेंस में इस वेन्यू पे भी अच्छा खासा विकर लिया यह भी important रहेगा दो मैंच में 6 विकर प्रेसर बनायेगा 11 मैंच में 17 विकेट वुम्रा को ज्यादा मिलेगा नहीं क्योंकि साथूपका जो है प्लेयर वह बहुत आराम से खेलता है विकेट मिलेगा ऐसा नहीं कि टीम में नहीं रखना है एक विकेट ले सकता है और हो सकता दो विकेट भी ले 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 लेकिन बुमराज से ज्यादा important सामी रहेगा सिराज को विकेट मिलने का बहुत कम चांस है आज के मैंच में अब सिराज को ड्रॉप करना चाहते हो कर सकते हो no doubt ठीक है सामी इंपोर्टन रहेगा सामी चार मेंच में 11 विकेट लिया साथ विकेट लिया लेकिन सिराज को एक विकेट मिलेगा उसको देखते हुए मैं सिराज को ट्रॉप कर रहा हूं ठीक है सद्दूल ठाकूर है इसान किसंध है रवीद अस्विनी है कोई खेली नहीं रहा हार्दिक पांडिय स्कॉर्ट से बाहर हो गया है अब बात करते हैं यहां पर साथ विकेट का का प्लेयर पहले बैटिंग करेगा तो मैं साथ विकेट का बैट्समें को रखूँगा भर भर क चालिस ओडियाई में चालिस का एवरेज है फॉम अच्छा नहीं है हर में जो चोबीस अठाइस सोलर रन बना रहा है डिकॉग की बात करते हैं भाई अभी तक सबसे ज़्यादा रन डिकॉग ने बनाया इस ICC ओडियाई वर्लकम में 500 प्लस रन बना चुका है डिकॉग अल इस वोडियाई वर्लकम में तो भाई भले फ्लॉप हो जाए लेकिन मैं ड्रॉप तो नहीं करूँगा स्मॉल लिग में रहेगा क्योंकि पूरा दुनिया का कैप्टन रहेगा टिम में रखूगा मैं कैप्टन वाइस कपता नहीं बना रहा है मुझे लग रहा है कि इंडिय इंडिया के बढ़िया रिकॉर्ड है आप चाहो तो वी सी वाइस कप्तन मना सकते हो क्योंकि कैप्टन कोली को बना ना वाइस कप्तन आर्में डरसन मरकरम की बात करते हैं लास्ट में छे रर्न मनाया था उसके पहले एक अन्बे बारह मैंच में दो विकर लिया है चोबिस क फ्लॉप जाएगा पिछला मैच तो अच्छा परफोरमेंस के तो उसके पहले फ्लॉप था ना उसी तरह अड़ेम मरकरम को अगर आप फ्लॉप करना चाहते हो और हैंडी क्लासन की बात करते हैं डिविड मिलर को भी ग्रेंड लिग में ट्राय करना मेगा कॉंटेस में मार्को जनेसंस आज मॉस्ट इंपोर्टन होगा अगर आपको लग रहा है कि कोई बैट्समें पॉपर्मेंस नहीं कर पाएगा फ्लॉप हो सकता क्या दस रन पर आउट हो सकता भी सन तो एक ऐसा प्लेय अगर आप देखोगे मार्को जनेसंस का परफोर्मेंस हर मेंच में तीन-तीन विकर्ट साथ में रन से भी पॉइंट देखे जा रहा है और दूसरा बात आपको बता दूँ लैप्टाम मिडियों फास बोलर है और सामने में राइटी भरा पड़ा है लेकिन एक अच्छी यह यहां पर बात केता है राबाडा चोगदा मेंस में 20 विकेड़ लिया है ठीक है उन्यांट राभाडी के साथ जाओगी तो जएदा पॉइंट देगा क्योंको यह डो विकेट आपको लेते वहें दिखाई देगा यह एक विए दिखाए दीगा एंडी फलेकवाईव की बात करते हैं जो कि एक बेस्ट आल राउंडर है खेल नी रहा है रिजा हैंडी तबरे अपसामसी को मौका नहीं मिलेगा क्योंकि या पिस्पिनर को उतना हेल्प मिलते नहीं है विलियम्स की बात करते हैं इनको एक दो मेज़ों में मौका मिला कुछ किया नहीं है अब बात करते हैं प्लेयर बेटल बहुती बहुती खतरनाक है सुबमंगिल को रवाड़ा ने चार बार आउट किया है कोहली को रवाड़ा ने छोग बार आउट किया है अईयर को लूंगे व्यादव ने तीन बड़ा उट किया चलिए जैसे आप लोग को बताता हूं लाश्ट में एक टीम बना के सिखाता हूं वैसे अगर आप देखो के विकेट की पर में कोइंटेंट डिकॉक है सुमन गिल है, आरवें डसन है, रोई सर्मा है और विराट कोली है ठीक है यहाँ पर बात करनें जड़ेजा है, मरकरब है, मारको जनेसंस है, कॉट जी है, सामी है, बुमरा है एक और बोलर है इंडिया का, जो की अच्छे फॉर्म में दिखाई दे रहा है, वो है कुल्दी व्यादव अगर आप कुल्दी व्यादव के साथ जाना चाहते हो, जा सकते हो, क्यों जा सकते हो, क्योंकि साउथ पिका के अगैंस में कुल्दी या दव बहुत अच्छा performance किया है, हर मेंच में विकेड लिखे गया है, तो किस के जगा रखोगे, सुमन गिल का मुझे लाग रहा कि बल्ला आज उतना नहीं चलेगा, आप सुमन गिल के जगा रख सकते हो, या तो मरकरम या तो जड़ेजा के जगा रख सकते हो, मरकरम के जगा इसका प्तान आर्वेंडरसन है मेरे टीम में, पूरे दुनिया का कैप्टन डिकॉक होगा, लेकिन आपको बता दूँ, आई डिकॉक का बल्ला उतना नहीं चलेगा, खामोस साइथ देखने को मिल सकता है, देखो अगर इनमें कोई चेंजस हुआ, तो फाइनल टीम में टेल इस गेम में वित्य जोकिम की संभावना शामिल है और इसकी रिलत लग सकती है, क्रिप है जिम्यदारी से और अपने जोकिम पर खेले हैं